हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, मैंने आपको पढ़ाना शुरू किया था भौतिक भूगोल, और भौतिक भूगोल में मैंने आपको अभी तक पढ़ाया है hamara saurmandal. तो उसमें मैंने आपको ग्रहों के बारे में बताया था, सूर्य के बारे में बताया था, और सौरमंडल में जितने भी आकाशीय पिंड हैं उनके बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। तो वो वीडियो आप जाके देख लीजिए। उसके पहले मैंने आपको एक वीडियो में भौतिक भूगोल की परिभाषा, प्रकृति और विषय क्षेत्र के बारे में बताया था, क्योंकि वहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपका जो सिलेबस है वो यूनिट वाइज चलेगा, और अभी हम लोग फर्स्ट यूनिट पढ़ रहे हैं, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे भौतिक भूगोल के विषय क्षेत्र के बारे में, परिभाषा के बारे में, प्रकृति के बारे में दिया था, वो मैंने बना दिया वीडियो। फिर solar system और ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स यानी कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति, सौरमंडल की उत्पत्ति, ये सारी चीज़ें दी हुई थी। तो इसको हम लोग अब पढ़ने जा रहे हैं। तो सौरमंडल वाला वीडियो आप देख लीजिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो आज हम लोग पढ़ेंगे बेसिकली ब्रह्मांड, सौरमंडल और पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित कुछ सिद्धांतों के बारे में। देखेंगे कौन-कौन से सिद्धांत हैं और कैसे पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, सौरमंडल की उत्पत्ति कैसे हुई, ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई। ओके, हालांकि एक ही वीडियो में सारा नहीं देख लेंगे, लेकिन फिर भी हम लोग जितना हो सकेगा उतना इस वीडियो में देखेंगे, फिर आगे की वीडियो में देखते रहेंगे। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है। ब्रह्मांड, सौरमंडल और पृथ्वी की उत्पत्ति। तो हम लोग बात करेंगे वैज्ञानिक संकल्पना की, यानी कि संकल्पना का मतलब होता है हाइपोथेसिस, कॉन्सेप्ट आप कह सकते हैं। सबसे पहले किसने सिद्धांत दिया पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित या ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित या सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित? तो पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित सबसे पहले जो सिद्धांत दिया था वो एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे, काम्ते दा बफन। उन्होंने सत्रह सौ उनचास में दिया था। पृथ्वी की उत्पत्ति के विषय में तर्कपूर्ण परिकल्पना प्रस्तुत की, जिसे pucchal tara परिकल्पना कहते हैं। ये सबसे पहला सिद्धांत था। अगर तर्क के आधार पर देखें, तार्किक आधार पर देखें, वैज्ञानिक सिद्धांत देखें, तो सबसे पहली थ्योरी कौन सी थी? pucchal tara परिकल्पना पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में। ओके, किसने दिया था? काम्ते दा बफन। कब दिया था? सत्रह सौ उनचास में। फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे, यानी फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता कह सकते हैं आप इनको। कौन सा सिद्धांत दिया था? pucchal tara परिकल्पना। अब इसमें हुआ क्या था ये समझना है हम लोग को इस वीडियो में। pucchal tara परिकल्पना क्या थी यही समझना है।
और इससे पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई। देखिए अब इनका मानना था, देखिए इनके समय में ही फ्रांस में पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी खोजें प्रारंभ हो गई थी। इन्होंने अपने मत को वैज्ञानिक दृष्टि में रखकर काफ़ी प्रभावित किया है। उनके अनुसार बहुत, अब देखिए ये समझिए, अब ये क्या कहते हैं काम्ते दा बफन कहते हैं कि बहुत समय पहले ब्रह्मांड में घूमता हुआ एक बहुत बड़ा pucchal tara, pucchal tara को इंग्लिश में कॉमेट बोलते हैं, ओके। तो बहुत समय पहले ब्रह्मांड में घूमता हुआ एक pucchal tara सूर्य के नज़दीक होकर गुजरा, जिससे दोनों में टकराहट हो गई, यानी दोनों आपस में टकरा गए, कुछ इस प्रकार। ये देखिए, ये सूर्य है और इधर कॉमेट है, यानी कि एक प्रकार से pucchal tara है। तो ये दोनों आपस में टकरा गए। इस टक्कर के उपरांत बहुत सारा पदार्थ सूर्य से अलग हो गया। देखिए बहुत सारा पदार्थ सूर्य से अलग हो गया। इस प्रकार निकले हुए सूर्य के इस पदार्थ से कालांतर में घनीभूत होकर ग्रहों तथा उपग्रहों की उत्पत्ति हुई। यानी जो ये जो पदार्थ सूर्य से निकले, इधर उधर जो छिटके ये पदार्थ, ये बाद में घनीभूत यानी ठंडे होकर के ग्रह के रूप में बन गए और उपग्रह के रूप में बन गए। यही जो पदार्थ इधर उधर गए ये ग्रह उपग्रह बने। द्रव पदार्थ के बड़े भाग ग्रह बने, यानी जो बड़े बड़े भाग थे वो ग्रह बने, जो छोटे छोटे भाग थे वो उपग्रह बने एवं अन्य क्षुद्र ग्रह बने, यानी कि एस्टेरॉइड्स बने, यानी कि कई छोटे छोटे टुकड़े थे वो क्षुद्र ग्रह बने, जो उनसे बड़े थे वो उपग्रह बने, और जो सबसे बड़े बड़े खंड थे, भाग थे, वो ग्रह बने। बाकी पदार्थ ब्रह्मांड में ही विलीन हो गए। तो ये इनकी थ्योरी थी। सबसे पहले उन्होंने थ्योरी दी, कितना सही है कितना गलत है ये हम लोग आगे देखने जा रहे हैं। लेकिन फ़िलहाल इनका सिद्धांत क्या था इसको आप फिर से एक बार थोड़ा सा एक मिनट में समझ लीजिए। इन्होंने कहा कि प्रारंभ में प्राचीन काल में ब्रह्मांड में एक तारा था और एक धूम, एक प्रकार से आप कह सकते हैं धूमकेतु नहीं, उसको pucchal tara कह सकते हैं। एक pucchal tara था जिसको इंग्लिश में कॉमेट कहते हैं। तो जो सूर्य था वो स्थिर था और जो pucchal tara था वो कहीं से घूमते हुए आ रहा था। फिर अचानक दोनों में टकराहट हो जाती है और सूर्य टूट जाता है एक प्रकार से, सूर्य से कुछ पदार्थ टूटकर बिखर जाते हैं। तो जो पदार्थ बिखर बिखरे उनमें से जो सबसे बड़े थे वो ग्रह बने, जो उनसे छोटे थे वो उपग्रह बने, और जो छोटे छोटे एकदम थे, एकदम छोटे छोटे थे वो अन्य आकाशीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह बने। तो ये इनका कहना था काम्ते दा बफन का। इन्होंने सबसे पहला सिद्धांत दिया।
अब हम इनका मूल्यांकन या आलोचना आप कह सकते हैं, यहाँ मूल्यांकन होना चाहिए, दोनों एक ही चीज़ है। हालांकि मूल्यांकन आलोचना में आप जब डीपली जाएंगे तो थोड़ा सा अंतर हो जाता है। तो हम देखते हैं इनकी आलोचना, मतलब देखते हैं कि इनका सिद्धांत कहाँ तक सही है, कहाँ तक गलत है। यह परिकल्पना अपने समय के लोगों को बहुत सत्य मालूम हुई, यानी जब यह परिकल्पना दी गई तो उस समय यानी सत्रह सौ उनचास के आसपास ये परिकल्पना बहुत सत्य मानी गई। लोगों ने कहा बिल्कुल सही है, ये बात जो आपने कही है ये बिल्कुल सही है, ऐसा ही हुआ होगा, उसमें सत्य मानी गई। परंतु पचास वर्षों तक, लगभग पचास वर्षों तक इस पर किसी ने कोई तर्क नहीं दिया, यानी किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया इस पर। लेकिन बढ़ते हुए वैज्ञानिक युग में इसका भारी विरोध किया गया, जो निम्न प्रकार से है। बाद में जब अलग-अलग खोजें हुई और इनके सिद्धांत को देखा गया तो पाया गया कि इनका सिद्धांत तो गलत है। अब कौन-कौन सा इनसे सवाल पूछा गया, अब चूंकि ये तो रहे नहीं होंगे उसमें, तो इनके सिद्धांतों से सवाल पूछा गया, यानी इनके जो सिद्धांत थे उनकी जांच पड़ताल की गई। अब सिद्धा अब सिद्धांतों से सवाल तो पूछा नहीं जा सकता एक प्रकार से, सिद्धांत तो बोलेगा नहीं, तो कहने का मतलब उनके सिद्धांतों की जांच पड़ताल हुई। क्या कहा गया, सर्वप्रथम विद्वानों ने यह बात सिद्ध की कि अंतरिक्ष में सभी पिंड अपनी अपनी निश्चित कक्षाओं में परिक्रमा करते हैं, यानी अपनी ऑर्बिट्स में परिक्रमा करते हैं। ऐसी स्थिति में एक विशालकाय pucchal tara दूसरी कक्षा में आकर सूर्य से कैसे टकरा सकता है? अतः यह तथ्य बिल्कुल असत्य है। अगर एक बड़ा pucchal tara सूर्य से टकरा गया तो इसके बाद आज तक कोई ऐसा उदाहरण क्यों नहीं मिला? सबसे पहले यही चीज़ पूछा गया कि भाई जितने भी आज आप देखते हो, जितने भी ग्रह हैं, उपग्रह, सभी अपनी कक्षा में यानी अपनी ऑर्बिट में घूमते हैं। तो भाई pucchal tara का कोई ऑर्बिट रहा होगा, ऐसा तो था नहीं कि बिना ऑर्बिट के घूम रहा था, तो कैसे वो आ गया सूर्य से टकरा गया? इस पर सवाल उठने लगे कि वो अपनी ऑर्बिट से बाहर क्यों आया, उसका ऑर्बिट कहाँ था, सूर्य कहाँ पे था, ये सब पूछा गया तो इसका जवाब ही नहीं मिला, सिद्धांत में कोई जवाब ही नहीं था इसका। फिर ये कहा गया कि अगर ऐसा हुआ कि मान लो pucchal tara सूर्य से टकरा गया तो फिर दोबारा अभी आज तक ब्रह्मांड में ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसा तो आज तक नहीं देखने को मिलता है। तो ये पहला क्वेश्चन था इनसे पूछा गया। दूसरा इनसे पूछा गया कि विशालकाय सूर्य से पुच्छल तारे की टक्कर इतना महत्व नहीं रखती कि वह बहुत सारा द्रव्य पदार्थ सूर्य से अलग कर देता। साथ ही सूर्य की आकर्षण शक्ति इतनी तीव्र है कि वह अपने निकले हुए पदार्थ को तुरंत अपने में सोख लेगी, अतः किसी भी प्रकार सूर्य अपने पदार्थ को अलग नहीं होने देता। अब ये दूसरा सवाल पूछा गया अब क्या कहा गया? कहा गया कि देखिए भाई, सूर्य इतना बड़ा था और pucchal tara छोटा था, तो ये कैसे हो सकता है कि एक छोटा सा pucchal tara आकर के सूर्य में टकराया और सूर्य बिखर गया? ऐसा हो सकता है? अरे तो भाई आप सोचिए कि ट्रक से अगर साइकिल लड़ जाए तो क्या ट्रक चकनाचूर हो जाएगा? नहीं होगा। तो वही चीज़ पूछा गया कि जब pucchal tara सूर्य से टकराया तो सूर्य बड़ा था, तो फिर वो चकनाचूर कैसे हो गया? फिर आगे माना गया कि चलो मान भी लेते हैं अगर थोड़ा बहुत पदार्थ टूट गया तो सूर्य में इतनी ताकत, उसका गुरुत्वाकर्षण बल इतना अधिक है कि वो अपनी टूटे हुए पदार्थों को फिर से अपनी ओर खींच लेगा, यानी कि अपने से अलग ही नहीं होने देगा। तो फिर ग्रहों का निर्माण कैसे हुआ? तो इसका भी जवाब ये थ्योरी, ये सिद्धांत नहीं दे पाया। फिर पूछा गया अगला सवाल, यदि सूर्य से पिघला हुआ पदार्थ अलग भी हो गया तो उससे बने ग्रह और उपग्रह गोलाकार कैसे हो गए? क्योंकि सूर्य का पिता पदार्थ तो टेढ़ा मेढ़ा था, क्योंकि उस समय जो सूर्य था वो टेढ़ा मेढ़ा माना जाता कि था, तो भाई जो उससे पदार्थ निकला वो गोल कैसे हुआ? आज पृथ्वी देखिए, जितने भी ग्रह हैं लगभग गोल हैं, बिल्कुल तो गोल नहीं है लेकिन लगभग गोल हैं। तो इनसे पूछा गया कि ये गोल कैसे हो गए, मान लीजिए अलग तो हो गए लेकिन गोल कैसे हुए, ये भी जवाब ही नहीं दे पाए। फिर इनसे पूछा गया यदि pucchal tara सूर्य से टकरा जाए तो पुच्छल तारे का परिमाण इतना कम है कि सूर्य को किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं हो सकती। वही चीज़ कि भाई एक छोटा सा आकार वाला pucchal tara सूर्य को कैसे हानि पहुंचा सकता है, कैसे तोड़ सकता है। तो ये इतने सवाल थे, इन सभी का जवाब ये जो pucchal tara परिकल्पना था ये नहीं दे पाया, और इस कारण इस थ्योरी को बाद में रिजेक्ट कर दिया गया कि भाई ये गलत सिद्धांत पर आधारित है। लेकिन फिर भी हम इस थ्योरी के महत्व को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। देखिए शुरुआत में किसी ने वैज्ञानिक थ्योरी कम से कम दी तो उस उस टाइम तो किसी को पता ही नहीं था कि क्या हुआ, कैसे बना। तो इसका महत्व इतना ही है कि भाई प्रारंभ में इन्होंने एक थ्योरी दिया जो मानते हैं कि 99% गलत है, लेकिन 1% तो सही होगा। इन्होंने कम से कम ये तो कॉन्सेप्ट दिया कि हाँ विस्फोट हुआ है, कुछ विस्फोट से हुआ है। बाद में आपको मैं पढ़ाऊँगा कि बिग बैंग थ्योरी होती है और उसमें जो है कि आकाशीय पिंड और ब्रह्मांड वगैरह का निर्माण होता है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे। तो वो भी विस्फोट से ही हुआ, बिग बैंग थ्योरी का सिद्धांत जो है वो भी विस्फोट पर ही आधारित है। और इन्होंने पहले ही विस्फोट का नाम ले लिया था, कास्ते दा बफन ने पहले ही विस्फोट का नाम ले लिया था। तो बिल्कुल तो गलत नहीं है ना, 1-2% तो सही है ही। तो इनका महत्व यही है कि इन्होंने पहला सिद्धांत या वैज्ञानिक आधार पर तर्कों के साथ दिया, हालांकि बाद में गलत हो गया, लेकिन इससे क्या हुआ कि आने वाले जो इतिहासकार थे, भूगोलवेत्ता थे, वैज्ञानिक थे, उनको धीरे धीरे क्या हुआ, प्रोत्साहन मिला, यानी आगे खोज शुरू हुई। इन्होंने एक रास्ता खोल दिया कास्ते दा बफन ने।
ब्रह्मांड को जांचने परखने का, उनके बारे में खोज करने का एक रास्ता खोल दिया, प्रेरणा का स्रोत बने एक प्रकार से। तो इनका महत्व इसीलिए हम बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हालांकि इनकी थ्योरी अब गलत प्रूफ हो चुकी, वैसे कहने के लिए तो बिग बैंग थ्योरी भी अब गलत हो चुकी है। आगे कई सिद्धांत आ चुके हैं, मैं आपको पढ़ाऊंगा आगे। तो इसको हम लोग इतना ही रखते हैं और आगे हम लोग देखेंगे वैज्ञानिक संकल्पना में कौन-कौन सी थ्योरी और आगे आई हैं, यानी कि इनका सिद्धांत चूँकि गलत हो गया तो कौन-कौन सी थ्योरी हैं जिन्होंने इनके सिद्धांत को गलत साबित कर दिया। तो आगे हम लोग देखेंगे। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।